तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग किसी की WhatsApp स्टेटस को देखते हैं और उसे पता भी नहीं चलेगा जी हाँ दोस्तो हम किसी के WhatsApp status को देखेंगे लेकिन उसे पता नहीं चलेगा कि हमने उसका WhatsApp status देखा है तो दोस्तो ये जानने के लिए कि हम कैसे ये trick को यूज करते हैं वीडियो को अंतक देखें Hello and welcome into my channel, this is Satya Patel और आप देख रहे हैं Tech Knowledge Guru तो दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहूंगा कि अगर आप इसी तरह के Tech Knowledge वीडियो रोज आना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले तो हम रोज इसी तरह के वीडियो लाते रहते हैं और सब्सक्राइब करके प्लीज इस बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हम लोगों के वीडियो की नोडिविगेशन आप लोगों को मिल जाए सबसे पहले तो दोस्तो ये रही दो WhatsApp के अकाउंट और मैं चलो आप लोगों के एक WhatsApp के अकाउंट में जाकर एक प्लोड करते हैं तो चलते हैं सबसे पहले इस फॉटो को मैं सेकर देथ हूं तो यहां पर पॉटो को सेकर के मैं आप लोगों को दिखाता हूं दूसरे अकाउंट में जाकर तॉ एक सेकंड इसको अप्लोड होने देते हैं तो यहाँ पर जैसे आप करते हैं तो यहाँ पर जाकर आप लोगों को स्टेटस में देखना होता है जैसे कि मैंने यहाँ पर अभी अभी छोड़ा है एक स्टेटस तो इससे आउन करके हम लोग देख लेते हैं तो दोस्तों यहाँ की जैसे कि स्टेटस हम लोगों ने देख लिया और नॉर्मल अगर हम लोग किसी अकाउंट में करें तो यहाँ पर हम लोगों को दिखाएगा कि किसी ने एक वाटसाप को देखा है तो यहाँ प पिर से एक स्टेटस को अपलोड किया है यह रही दूसरी फॉटो और यहां पर आप देख सकते हैं जीरो व्यूज अब उस ट्रिक को मैं कैसे यूज करता हूँ जरूर इसके ध्यान से फॉलो करें तो एकाउंट को ओपन करना है और उपर के इस 3.corner में जाकर आप लोगों को इस settings वाले corner में जाकर क्लिक करना है फिर यहां पर एकाउंट में जाना है एकाउंट में जाकर हम लोगों को प्राइवेसी में क्लिक करना है तो प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद आप नीचे की तरफ जाएंगे तो देख सकेंगे read receipts option दिखाए देरी है यह by default on रहता है तो इसे हम लोगों को off कर देना है अब off करने के बाद अब हम लोग अगर किसी की whatsapp status को देखेंगे तो उसे पता भी नहीं चलेगा हमने उसका whatsapp status देखा है जैसा कि यहां पर एक new whatsapp status है update तो चलो इसे open करके हम लोग देख लेते हैं तो यह रहा दूसरा whatsapp status और इसे open करके जैसा कि हम लोगों ने देख लिया तो चलो अब दूसरे अकाउंट को open करते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि ये WhatsApp status किसी ने देखा है कि नहीं तो जैसा कि open किया यहाँ पे 2 views थे और दूसरे वाले WhatsApp में अभी भी 0 views है तो दोस्तों ये कोई fake वीडियो नहीं है प्लीज इसे try करें और फिर मुझे comment करके बताएं तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी जल्दी से मुझे comment करके बताएं वीडियो पसंद आने पर प्लीज प्लीज लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें तो मैं मिलता हूँ अपने नेक्स वीडियो में तब तब के लिए बाबाई जय हिंद अपना ध्यान लेखे